Hello friends, welcome back to Veduauraa smart learning. तो मैं सूरज कुमार आपका फिर से welcome करता हूं। फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? मज़े में होंगे। और चलो मज़े में नहीं है तो फिर मज़े में आपको लाते हैं एक नए सेशन के साथ, नए फ्लो के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। तो फ्रेंड्स पिछले क्लास में मैंने उत्साह, जो Suryakant Tripathi Nirala के द्वारा लिखी गई कविता थी, उसको मैंने अच्छे से लाइन वाइज मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, किया था ना, उसको आपने देखा था। देखो देखने के बाद तो आपको ये रियलाइज होगा कि इतना ही आपको एग्जाम में क्या होगा, समरी इसका लिखने के लिए दिया जाएगा। आगे आपका जो पोयम था फ्रेंड्स वो क्या था आपका, अट नहीं रही है। अट नहीं रही मतलब कि खुशी मतलब बर्दाश्त नहीं हो रही किसी को, इतना खुशी एक बार में आ जाता ना फ्रेंड्स कि उसको वो खुशी बर्दाश्त ही नहीं होती है, ठीक है। तो यही हमारे नेचर के साथ हो रहा है अभी फिलहाल, क्योंकि मंथ कौन सा है, बसंत महीना चल रहा है फ्रेंड्स। तो नेचर जो है अपनी क्या है, सबसे खूबसूरत महीना यदि माना जाता है ना फ्रेंड्स, तो ये बसंत महीना माना जाता है, बसंत का महीना, क्योंकि इस समय क्या होते हैं, पेड़ पौधे अपने अपने नए जोन में आ जाते हैं, अपना जो खूबसूरती होता है ना उसको बिखेरने का जो टाइम होता है नेचर का, वो कौन सा होता है फ्रेंड्स, बसंत ऋतु होता है, ठीक है। तो चलो मैं आज शुरू करता हूं आज की क्लास बिंदास। ओके देखो, तो देखो सबसे पहले इस पोएम को मैं पढ़ता हूं, ठीक है। तो पढ़ने से क्या पता चल रहा है, अट नहीं रही है। हम लोग को ना गांव की भाषा में बोलते हैं अटना, मतलब मतलब कि समा नहीं पा रहा है वो चीज, ठीक है, ठीक है। तो अट नहीं रही है आभा फगुन, फागुन की तन सट नहीं रही है, मतलब अट नहीं रही है आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। फागुन का मतलब समझते हो फ्रेंड्स, ये फागुन का मतलब क्या होता है? फागुन एक महीना है हिंदी का, ठीक है। सावन, श्रावण से हम लोग का स्टार्ट होता है, श्रावण, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पौष, माघ, फागुन। फागुन हम लोग का लास्ट में गिना जाता है फ्रेंड्स। जिस जो महीना जो होता है ना, इसी में आपका बसंत ऋतु आता है। और पेड़ पौधे जो होते हैं ना, देखते हो जब बसंत ऋतु आता है फ्रेंड्स तो पौधे झड़ना शुरू होते हैं और उसमें नए नए पत्ते एकदम ग्रीन टाइप का खूबसूरती, बाई गॉड बता नहीं सकते फ्रेंड कितना खूबसूरत वो पेड़ लगता है जब उसमें नई नई पत्तियां बसंत ऋतु में आती है तो, ठीक है। फिर उसके नीचे बैठोगे, मान लो पीपल का पेड़ है तो पीपल के पेड़ के नीचे जब उस टाइम आप बैठते हो, जब नई नई पत्तियां आती है, इतना सुनहरा लगता है ना फ्रेंड्स, लगता है कि अंदर से इंटरनल फीलिंग सो प्लेजेंट, ठीक है। तो देखो बोला है क्या कि अट नहीं रही है आभा फागुन की तन सट नहीं रही है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है, पत्थों पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर्मे मंदगंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही हैं। ठीक है, चलो मैं यदि इसको एक्सप्लेन करूं तो अट नहीं रही हैं आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। मतलब क्या कि उपरोक्त पंक्तियों में जो Suryakant Tripathi Nirala ने लिखा है अट नहीं रही हैं, उसमें जो पहला पंक्ति है फ्रेंड्स, उसमें कवि कहना ये चाहते हैं कि फागुन माह में आने वाली बसंत ऋतु का वर्णन बहुत ही खूबसूरती से किया गया है, बहुत ही खूबसूरती से किया गया है। इसके बारे में समझाया गया कि क्यों ये बसंत ऋतु इतना खूबसूरत है। एक छोटे से पोयम के माध्यम से कवि ये हमको समझाना चाह रहे हैं। ठीक है, कवि कहते हैं कि इस माह की आभा इतनी अधिक है कि वह प्रकृति में समा नहीं पा रही है, अट नहीं पा रही है। ठीक है, ये फर्स्ट लेसन। आभा मतलब क्या होता है? खूबसूरती। फागुन माह है एक, सट नहीं रही है मतलब समा नहीं पा रही है। इतनी खूबसूरती है इस इस माह में, इस बसंत ऋतु में कि ये जो है धरती जो है इसको मतलब प्रकृति में समा नहीं पा रही है ये। ठीक है, आगे यदि मैं बात करूं, कहीं सांस लेते हो कहीं घर घर में भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। देखो, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है। मतलब क्या, देखो इस इसमें क्या बोला बोलना चाह रहे हैं निराला जी जो है वो ये बोलना चाह रहे हैं कि उपरोक्त पंक्तियों में कवि उस समय का वर्णन करते हैं जब प्रकृति दुल्हन की तरह सज धज कर तैयार हो गई है। मतलब आपका जब बसंत ऋतु आता है फ्रेंड्स, तो जो पुराने पत्ते होते हैं पौधों के, पेड़ों के, वो पूरा झड़ जाते हैं और उसके बाद उन्हीं पेड़ों में क्या होती है, नई नई पत्तियां उगनी शुरू होती है, जो देखने में इतनी आकर्षक लगती है कि कोई भी उसे देखे बिना नहीं रह सकता है। ठीक है, तो वही बोला है फ्रेंड्स कवि ने कि उपरोक्त पंक्तियों में कवि उस समय का वर्णन करते हैं जब प्रकृति दुल्हन की तरह सज धज कर तैयार हो गई है। जब हवा चलती है तो सारा वातावरण फूलों की भीनी खुशबू से महक उठता है। देखते हो कभी बाग बगीचा जाते हो, फूलों के बगीचों में बसंत ऋतु के मौसम में फागुन माह में, तो देखते हो इतना भीनी खुशबू आता है ना कि लगता है कि भाई लगता है यही हमारी जिंदगी है, यहीं पे अपना घर बना ले छोटा सा और यहीं पे रहे। ठीक है, बहुत सारी ऐसी चीजें होती है ना फ्रेंड, नेचर से बड़ा कोई नहीं है फ्रेंड्स। एक नेचर आपको खुशियां भी अपार देती है, गम भी अपार देती है। आप मैटर करते हो कि आप उसे किस तरह से गेन कर रहे हो। ठीक है, देखो तो जब हवा चलती है तो सारा वातावरण फूलों की भीनी खुशबू से महक उठता है। कवि कहते हैं कि कभी ऐसा एहसास होता है जैसे तुम फागुन माह आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख पंख फड़फड़ा रहे हो। मतलब क्या कि ये जो फागुन माह है ना फ्रेंड्स, वो एक ऐसा महीना है जिसमें सारे पेड़ पौधे ऐसे फूलों की भीनी खुशबू से महक उठते हैं। हवा जब चलती है तो ऐसा फील होता है जैसे कि क्या यार, ये मतलब नज़ारा कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। कभी कहते हैं कि कभी ऐसा एहसास होती है जैसे तुम तुम क्या, इसमें किसको बोला गया फ्रेंड्स? फागुन माह को बोला गया है। आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख फड़फड़ा रहे हो, इसलिए वह कहते हैं कि वह मतलब कौन? कवि। इसलिए कौन? कवि कहते हैं कि मैं अपनी आंखें हटाना तो चाहता हूं, मैं इस प्राकृतिक दृश्य, जो आपका मनोरम दृश्य इस वसंत ऋतु में, इस फागुन माह में देखने को मिल रहे हैं, इससे मैं नजरें हटाना तो चाहता हूं, लेकिन मेरी आंखें हट नहीं रही है। इन पंक्तियों में फागुन माह का सुंदर चित्रण प्रस्तुत किया गया। फ्रेंड्स, होली के टाइम का जो मौसम होता है वो काफ़ी बसंत ऋतु है, उस टाइम ना तो ठंड होती है ज़्यादा ना गर्मी होती है ज़्यादा, वो बसंत ऋतु होता है फ्रेंड्स, जिस समय पौधे क्या करते हैं, अपना जो पत्तियां वगैरह होती है, फूल वगैरह होते हैं, वो अपना उपज नया नया शुरू होता है, मतलब वो न्यू बॉर्न की तरह हो जाते हैं पूरी तरह से, नव जन्म जिसको आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ये आपका बसंत ऋतु के बारे में बोला गया है। फागुन माह में बसंत ऋतु का वर्णन किया गया है, जिसमें आपको ये बोला गया है कि जब मैं नज़र हटाना चाहता हूँ इन आँखों से, इन आँखों से नज़र हटाना चाहता हूँ इस दृश्य को देखने के बाद, फिर भी मैं नहीं हटा पाता हूँ। इसमें क्या दिया गया है, फागुन माह जो आपका है फ्रेंड्स, उसमें उसका सुंदर प्रस्तुति, सुंदर चित्रण को क्या किया गया है, प्रस्तुत किया गया है। आगे लेखक ये बोलते हैं फ्रेंड्स कि पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही हैं। मतलब देखो, वसंत ऋतु में सभी पेड़ पौधों में नए नए कोमल पत्ते निकल आते हैं, ये तो आपको भी पता है कि बसंत ऋतु में अभी मैंने बताया भी। और डाली रंग बिरंगी फूलों से लद जाती है। कवि उस समय की कल्पना करते हुए कहते हैं कि मानो प्रकृति ने अपने गले में रंग बिरंगी भीनी खुशबू देने वाली सुंदर सी माला पहन रखी है। मतलब ये प्रकृति उस समय, क्योंकि जो फूल होते हैं फ्रेंड्स काफ़ी सुगंधित होते हैं, उस समय वो अपनी जो भीनी भीनी खुशबू होती है वो पूरे वातावरण में फैलाते हैं। और कवि इसी का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जैसे प्रकृति ने क्या किया है ना कि फूलों से लदा एक माला पहन लिया है और वही हम लोग क्या कर रहे हैं, उसकी खुशबू को ले रहे हैं, ठीक है। तो कवि उस समय की कल्पना करते हुए कहते हैं कि मानो प्रकृति ने अपने गले में एक रंग बिरंगी भीनी खुशबू देने वाली सुंदर सी माला पहन रखी हो। ये एक मिनट, कहाँ गए, हम्म ठीक है। रंग बिरंगी भीनी खुशबू देने वाली सुंदर सी माला पहन रखी हो। कवि के अनुसार प्रकृति के कनकन में इतनी खूबसूरती है, बिखरी पड़ी है कि अब वह धरा में समा नहीं पा रही। मतलब कि इसकी खूबसूरती इतनी ज्यादा है ना फ्रेंड्स कि धरती भी इसको देख के क्या कर रही है, शर्मा रही है, उसमें समा नहीं पा रही है। इसकी खूबसूरती को देखकर हर कोई क्या है, आश्चर्यचकित है कि कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। ठीक है, तो इस पंक्तियों में लेखक ने फिर से मैं रिपीट कर दूं कि पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में मंदगंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। मतलब बसंत ऋतु में जो पेड़ पौधे हैं फ्रेंड्स, उसमें नए नए कोमल पत्ते निकल रहे हैं या निकल आते हैं, और डाली रंग बिरंगी फूलों से क्या होती है, लद जाती है। और कवि उस समय की कल्पना करते हुए कहते हैं कि मानो प्रकृति ने अपने गले में रंग बिरंगी भीनी खुशबू देने वाली सुंदर सी माला पहन रखी हो। और कवि के अनुसार प्रकृति के कनकन में इतनी खूबसूरती है, बिखरी पड़ी है कि अब वह धरा में समा नहीं पा रही है। नेचर की खूबसूरती फ्रेंड्स उसके आगे कुछ भी नहीं है। आज इंसान कितना भी खूबसूरत हो जाए, लेकिन जो नेचर ब्यूटी होती है ना फ्रेंड्स, उसके सामने कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो यही बातें इस चैप्टर में आपकी बताई गई है Suryakant Tripathi Nirala की। पहला आपका उत्साह था जिसमें बादलों के बारे में वर्णन किया गया था, और दूसरा आपका क्या था फ्रेंड्स, अट नहीं रही है, जिसमें आपके बसंत ऋतु का वर्णन किया गया है, फागुन माह का वर्णन किया गया है फ्रेंड्स इस चैप्टर में। तो सोचो सुन, जो आपके Suryakant Tripathi Nirala थे उनकी रचना कितनी आकर्षक थी, नेचर को वो किस तरीके से देखते थे, प्रकृति को, इससे ये बात पता चलती है। ठीक है, तो चलो आज की क्लास में क्या करता हूं, यहीं पे ड्रॉप करता हूं। और जो आपका फर्स्ट चैप्टर था Suryakant Tripathi Nirala का उत्साह और अट नहीं रही हैं, ये दोनों मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। जब मैं अगले क्लास में आऊँगा तो आपको इसका सारांश यानी समरी और इसके क्वेश्चन आंसर जो भी हैं वो आपको दे दूंगा। फर्स्ट चैप्टर आपका डन। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं एक नए फ्लो के साथ। अभी के लिए आप इसको पढ़ो, रिवाइज करो, इससे आपका दो या तीन मार्क्स कवर होगा जितना अभी तक मैंने पढ़ाया है, क्योंकि आपका पोएम जो भी है उसका आपको मीनिंग भी लिखना होता है एग्जाम में। दो या तीन लाइन का आता है पोएम, उसका बोलता है कि आप मतलब समझाओ, तो मतलब बिना जाने आप कैसे समझाओगे, तो मतलब जानने के लिए यहाँ आपको देखना पड़ेगा। ठीक है, तो होप सो आपको क्लासेज अच्छी लगी होगी। आज मैं ये छोटा सा क्लास ले रहा हूं ताकि ये जो छोटा सा चैप्टर बचा हुआ था, अट नहीं रही है, वो कंप्लीट करना था, तो ये मैंने कंप्लीट कर दिया है फ्रेंड्स। नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे। अभी इसको समरी भी देना है, इसका क्वेश्चन आंसर भी देना है, वो मैं पढ़ा भी दूंगा और आपको पीडीएफ में भी डाल दूंगा। ठीक है, अभी मैं विदा लेता हूं, नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, धन्यवाद।